क्लेक्टर नीरच कुमात सिंग ने राजकर जिले के समस निवासियों को सूचित करते हुए कहा है कि साशन द्वारा आईश्मान भारत निरामय मध्यविदेश योजना के अंतरगत आईश्मान कार्ट बनाया चारा हैं इस कार्ट के अंतरगत आप अपना और अपने परिवार का पंचियन करा सकते हैं इसके लिए एसी सी सुची 2011 में पात्र जो व्यक्ति खादान पर चिधारा के वेजिए स्योजना का राब ले सकते हैं ये पंचियन प्रतेक सदल से के हिसाब से होता है इस पंचियन के लिए शा वस्ता में शास की अत्वा और नीची अस्पतार में पांच लाग तक करा सकते हैं कि मैं कलेक्टर राजगर्ड नीरत से राजगर्ड जिले के समस्त निवासियों को यह सूचत करना चाहता हूं कि शासन द्वारा आयुष्मान भारत निरामयम मध्यपदेश योजना के अंतरगत आयुष्मान कार्ड बनाए जा रहे हैं इस कार्ड के अंतरगत आप अपना एवं अपने परिवार के व्यक्तियों का पंजियन करा सकते हैं इसके लिए जो व्यक्ति S.E.C.C.C. 2011 की सूची में पात रहें उनके दोरा पंजियन कराए जा सकता है तथा जो व्यक्ति खाद्यान परची प्राप्त कर रहे हैं उनके दोरा भी पंजियन कराए जा सकता है यह पंजियन प्रतेक सदस्य के हिसाब से होता है मतलब यदि आप अपने स्वयम का पंजयन कराते हैं इसका मतलब है कि आपके बीमारी में आपको इस काड़ का लाह मिल सकेगा आपके परिवार के अन्य लोगों के लिए आपको उनका अलग से प्रिथक से पंजयन कराना पड़ेगा 30 रुपए का शलुक लिया जाता है तथा किसी भी बीमारी की अवस्था में आप किसी भी शास्की अर्थवा निजी अस्पताल में पांच लाग रुपए तक का उप्चार इस काड़ के माध्यूं से मुफ्त में करा सकते हैं यह पंजयन जिले के प्रत्य एक लोगसेवा केंडर पर तथा जितने भी कॉमन सेटिजन सेंटर है नागमिक सुविधा केंडर उन सभी पर किया जा रहा है इस यह पंजयन कराने के लिए आप अपने ग्राम पंचायत के सर्चिफ से संपर कर सकते हैं तथा उनके माध्यम से कॉमन सिटिजन सेंटर अथवा लोगसेवा केंड़ पर आपके काड़ बनाने में आपकी मदब की जाएगी मैं आप सभी से अंडोध करता हूँ कि जल्द से जल्द इस योजना का लाब उठाएं 30 रुपए में 5 लाज रुपर तक आपको इलाज को सुपधा मिल रही है इस योजना का लाब उठाते हुए अलश्मान योजना के काड़ जल्द से जल्द बनवाएं धन्यवाली